कि नमस्कार मैं डॉक्र मकीश कुमार सर्मा एसोसिट फ्रोफेसर डिपार्बंट अप्जोलोजी सम्राट प्रजिरा चोहान गवर्बंट कॉलिज अज में हैं आज हम एक बड़ा इंपार्टन टापिक है आपके स्लेबस में रेगुलिशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन इन प्रोकरियोड्स उसमें एक ऑपेराण मॉडल है उसके बारे में हम डिसकस करेंगे कि ऑपेराण मॉडल होता क्या है और बेसिकली किस प्रकार से ऑपेराण मॉडल के द्वा ट्रांस्किप्शन रेगुलेशन इन प्रोकरियोड्स किस प्रकार से होता है तो जीन्स फॉर एंजाइम्स फॉर पाथवेज आर ग्रूप इन क्लस्टर्स ऑन्दा क्रॉमोसोम्स काल्ड अब कोई भी पाथवे हो ठीक है उसके लिए बहुत सारे एंजाइम्स की आवसकता एक रॉमोसोम के ऊपर क्लस्टर के रूप में ग्रूप में पाए जाते हैं आई बास समझे मैं यह बेसिकली क्या होता है कि जो भी पाथवेज होते हैं कोई भी पाई को मेंगल पाथवे हुआ उसके लिए बहुत सारे एंजाइम्स रेस्पॉंसिबल होते हैं और उन एंज इंशरे आपन क्या कहते हैं और उस को में जा इक घ्रिक करते हैं एक कावडिनेडिट एंग चारों विए एक की बाद transcribed or not this is the operator अब यह जो जीन्स होते हैं जिनका expression होना होता है उसके expression को control करने के लिए क्या होता है एक regulatory sequence होती है ठीक है और यह regulatory sequence जो पता करती है क्या करती है कि इन जीन्स का transcription होना है या नहीं होना उसको हम क्या कहते हैं operator कहते है और regulatory proteins works with operator to control transcription of the genes और इस operator के control के लिए क्या होता है एक regulatory genes भी होते हैं और वो regulatory genes क्या करते हैं एक regulatory protein का निर्मान करते हैं और यह regulatory protein क्या करती है है operator के साथ में work करके और जो genes है उनके transcription को control करती है तो हम यह देखें हैं basically क्या हो रहा है इसमें कि एक particular pathway के लिए जो भी genes सावसक होते हैं वो chromozoms के उपर cluster के रूप में पाए जाता है जिनको हम operon करते हैं और यह जो genes होते हैं इनका जो उता हुआ कैसे होता है एक इंक का एक महाद कि एक चली करती है कि इनका होना या नहीं होना यह नहीं होना इनका ट्रांस्किपξन होना ये नहीं certaines उनि इसके फिंट है और इसके लिए गई रहा है वpload कर होते हैं जो क्या करते हैं अप्लेटरिक के साथ में कारिय करते हैं जिस से की प्रांस्किप्संट के प्रासेस को गंट्रोल किया जा सकते हैं अब एक बैक्टिरिया के प्रांस तो हम इसमें इसमें कर रहा है इन बैक्टिरिया जीन्स एंगोर्डिंग दाइंजाइम्स अफ़ पार्टिकुलर मेटाबॉलिक पाथवे और ओफन गूप्ट अजिसन चुवन और इने क्लेस्टर ऑंदा क्रॉमोजॉम्स हुई बात है यह देखिए आप यह जो डिफ्रेंट डिफ्रेंट इस्ट्रक्शल जीन्स है जो कि क्ल सिंगल पॉलिस स्ट्रोनिक अमारने एंगुर्डिंग ऑल दाइंजाइम्स अब्दा मेटाबलिक पाथवे यह बड़ा इंपार्टिंट है यह क्या हो रहे हैं जीन्स सारे सारे इसके उपर पाए जारे हैं जिनको में स्ट्रक्शल जीन्स कहते हैं इनका ट्रांस्किप्शन एक ही मारे ने पर होता है सिंगल एमारे ने पर होता है सिंगल पॉलिस स्ट्रोनिक अमारे ने बुझो क्या कर रहा है इनके सारे जीन्स के ट्रांस्किप्शन के को के लिए रस्पॉंसिपल है और सारे जो एंजाइम्स हो रहे हैं उनको यह साथ ही ट्रांस्किप्शन कर रह है उनके सारे एंजाइम को एक साथ ही ट्रांस्क्राइब यह कर रहा है यहने कोडिनेटीटीट फैसन में इनका ट्रांस्क्रिप्टिप्टिन हो रहा है एर एगुलेटरी सिक्वेंच लाइंग अड़िशन तू दा डी एन एग बीग ट्रांस्क्राइब डिटरमांस वेदर ट अब यह तो आपके स्ट्रक्ट्राइब कर रहा है कर रहा है तरहां कि अन्य रिजिन बना तारा है तिक ओह रहा है यादि यह ऑपरिंटर रीजिन जो घ्य है प्रीजिन से खंद रेक कई का रहे हैं यह और को कर रही है किसकी आपरेटर तथा प्रमॉटर रिजन की अवर्ट से तो इस रिजन को अपन क्या करते हैं कंट्रोर बिजन करों और यह जो वह जो is 통ils है इनके ट्रांस्क्रिप्षन को कंट्रॉल कर रही है निनका ड्रांस्क्राइब सब्सक्राइब होना यह नहीं होना है उनके एस पूरी सिप्टा मलों क्या करते हैं आप 1 कर रहे हैं को हुआ हुआ आप भी च हने देखिय का कर रहा है पर यशीन पर यब अर्वों आम्रेटर निर्मान कर रहे है और वह मारनी प्रोटीन का निर्मान कर रहा है और यह प्रोटीन कर रहा है यह जो प्रॉटल है यह टार्गेट सेक्वंसर बाइंड करके और इन इस्ट्रक्षियल जीन से उनके ट्रांस्किप्शन को कंट्रोल ये करती है तो इस प्रकार से रैगुलेटर जो जीन होती है आपर और मॉडल में बड़ी इंपार्टेंट होती है ये कगर ये रैगुलेटर प्रोटीन का निर्मान करती है है यह इसक्रत प्रोटीन इन को कंट्रोल करती करती है अ कि अगैज प्रकार संद्वा काम काँदी है उसके वारे माने सलाइड में देखें गे जो है वो क्या करता है दो प्रकार से काम करता है पहला आपका concept है इंडक्षन दूसरा आपका रिप्रेशन तो सबसे पहले बात इंडक्षन होता क्या है कि इंक्रिज संथेस्टेस्ट ऑफ जीन इन रेस्पॉंस टुए मेटाबलाइट इस इंडक्षन यदि जीन का संथेस्ट मैटाबलाइट के रेस्पॉंस में इझरी चुख monuments करना उसका आ0 करना है अन पाले रिक्टोय गोड़ी में आता है रेक्टोष को तोड़ना है तो उस केस में क्या होगा ब्लैक्टोष को जो ब्रैक्डौन करने वाले जो जीन से उनका expression होगा यानि यह दिए lactose आया या अपन कहें वो particular substrate आया तो particular substrate आता है तो उन जीन का synthesis increase होता है उसको अपने कहा induction यानि metabolite जो है यानि lactose का जो metabolite वो क्या कर रहा है जीन के synthesis को increase कर रहा है उसको अपने कहा induction substrate capable of activating synthesis of the enzymes that metabolize them are called co-inducer अब ये co-inducer क्या है basically कि इन में क्या औरा substrate क्या कर रहा है जो enzyme के synthesis को activate कर रहा है जो कि उसको metabolize कर रहा है उसको अपने सब्सक्राइब कर रहा है उसके बाद में यदि मान लेजिए ऐसा metabolite हो जो क्या हो उस जो enzyme है उनके synthesis को decrease करें उसको अपने का रिप्रेसर ऐसा कब होगा कि जब मान लेजिए enzyme क्या कर रहे हैं पर्टिकुलर सब्सक्रेट के निरमान के genes को बना रहे हैं यदि मान लेजिए करेंगे response में दिन्स का synthesis hydrogen तो अपने क्या का उसको repression का ठीक है यानि एक concept में क्या हो रहा है Metabolism का निर्मान हो रहा है दूसरे concept में क्याmind में मैटा बले सका तोड़ा जा रहा है फूर जहा रहा है तो घ्लागतों घ्लाओ तो दोड़ा जया रहा है तो तो क्या ओघ्स करेगा जी चींज को जा मिन्यारन निर्माण होगा चलिवान के करेगा और अश्री मेंस को in repression metabolite typically an end product of its own biosynthetic enzyme जी दिखान आपको यानी क्या कर रहा है यह खुद के ही biosynthetic enzyme के निर्मान को यह क्या कर रहा है रोक रहा है और उस मेटावलेट को क्या कर हैं पर रिप्रेसर कर रहे हैं यहां पर निका था को induser ठीक है और यहां पर कह रहे हैं को repressor अब कुछ substrate ऐसे होते हैं जो क्या हो रहे हैं basically enzyme के synthesis को वो क्या कर रहे हैं activate कर रहे हैं लेकिन क्या हो रहा है ना तो खुद का वो metabolism हो रहा है और उन सब्स्ट्रेट को कह रहे हैं अपन ग्रैट्ट्यूटर्स इंड्यूसर्स सच आइपी टीजी आइसो प्रॉपाइल बीटा थायो गलक्तोसाइट्स यानि क्या हो रहा है यह आईपी टीजी क्या कर रहा है एंजाइम के संथेसिस को तो वो एक्टिवेट कर रहा है यानि एंजाइम के संथेसिस को तो वो बढ़ा रहा है लेकिन स्वेम है ना जो metabolism है पार्टिपसेट पेट नहीं कर रहा है यानि उसका खुद का metabolism नहीं हो रहा है लेकिन क्या कर रहा है वो जीन्स के संथेसिस को वो को बढ़ा रहा है यह अपने करने के जीन्स को वह एक्टिवेट कर रहा है ठीक है उसको अपने कहा ग्रेटिटर्स इंडिसर और वह अपने एक्जामबल दे दिया अपने पास में तीन कर्शेप्ट मिलगे अपने को एक आपका इंडेक्शन दूसरा और तीसरा आपका ग्रेटिटर्स इंडिसर्स हो गए ठीक है इस वाले स्लाइड में ठीक है अब अब अपना जो कि आगे देखते गी वाकिमी इंडि अकिस प्रकार से होता है कि यहां देखिव आप यह आपका प्र आप प्र्मोमोटर और व् evitar इस नहीं यहां पे यहां पर आपका और अने पॉलिम्यियू रिस क्रार रहा है इस्टार्ट कर रहा है बना रहा है यह क्या हूद की नॉर्मल कटिसों संही श्रञ्शन जी से इनने आ molar यहां पर को रहा है जो क्या करी है रेगुलेटरी प्रोटीन- जूक्य नियर्मान कर रही है लिए रेख्वेयरी प्रोटिन नर्मान हो गWORK फ्रोटिन ए पर यह क्या ह collapse यहां पर Herrn बाइंट करते हैं क्या हुआ रोक दिया अब अर紙 है । इसे घो अभी लपाइब्ल होगा यह मीन को कर जाएक हैं इनके ट्रास्षिप्शन की प्रोस्स को क्रिक्रेकर करेगा करेगा यहां पर कशों ऌनु का यह तो अपर उपपर eight work और यहां पर क्या करेंगे इनके ट्रांसक्रप्शन को इनके बढ़ा रहा है यहां पर आपका रेप्रेशन होगा रिप्रेशन में क्या कर रहा है यह इनके ट्रांसक्रप्शन को यह बढ़ा रहा है यहां पर अगेन पॉजिटिव कंट्रोल में क्या करेगा यह अगेन हना जो और ज्यादा रिप्रेश्ट करेगा यह रिप्रेशन है ठीका आपका तो इस प्रकार से हमने दोनों कंसर्प्टे लिए आपके इंडेक्शन और दूसरा आपका रिप्रेशन और यह आपका इंड्यूसर है यहां पर और यह आपका को रिप्रेशर है ठीक है अब यह वाके में आगे किस प्रकार से होता है हम आगे के क्लास में लेंगे आज के लिए इतना ही दन्यवाद दोल दोल एके में लुणओब से होता है अभून का नपकार आपका इंड का नपकर है यह आपका लिएasisुषग के में आपको आपकोति लिएसे दूसरा आपका बागे के अज़ टूसरा हम दोल सुआ अपका baru किस दो चड़ूसरा चलूसरा ही के लिएसे दोसराइक्डर्की झाल झाल